तो फाइनली आज हम स्टार्ट कर रहे हैं B pharmacy six semester biopharmaceutics के important question. देखो biopharmaceutics जो है ना, आपको कोलॉजी से रिलेट करनी है। जो आपकी फार्माकोलॉजी है ना फोर्थ सेमेस्टर की, वहाँ से आप रिलेट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आएगा pharmacokinetic, pharmacodynamic, ABSORPTION, DISTRIBUTION, metabolism, excretion और बायो अवेलेबिलिटी। यही सारी बातें घुमा घुमा कर आपसे यहाँ पे पूछी हुई है और थोड़े बहुत नए टर्म्स है, थोड़े बहुत नए कंसेप्ट है, बाकी और कुछ भी नहीं है biopharmaceutics. तो हम क्या करेंगे, हम आपको unit wise important question बताएंगे, 10 मार्क्स, 5 मार्क्स और 2 मार्क्स। अब मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैं हर लेक्चर में बताता हूं, कई यूनिवर्सिटीज में 15 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, तो 10 मार्क्स वाले 15 की तरह कंपेयर करें और 5 को 7 की तरह, क्योंकि कई यूनिवर्सिटीज में 7 में आता है और कई यूनिवर्सिटीज में 3 मार्क्स में आता है। तो आप खुद ही समझदार हो अब, ठीक है। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। Unit wise important question, syllabus समझा के और आपको पूरा आइडिया लग जाएगा, एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा, जिससे आप पेपर इजीली क्रैक कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको unit वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन Depth of biology की एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of biology application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
तो देखो, जो आपकी biopharmaceutics की unit नंबर 1 है, वहां पर आपको ABSORPTION और DISTRIBUTION को डिटेल बता रखा है, ठीक है। और ये ABSORPTION और DISTRIBUTION पता है कहाँ पे पढ़ा था आपने? फार्माकोलॉजी में फोर्थ सेमेस्टर में unit 1 में, ठीक है। अब आप बोलोगे सर कल रात को क्या सब्जी खाई थी वो भी याद नहीं है, तो फार्माकोलॉजी फोर्थ सेमेस्टर unit 1, हमें तो सिलेबस याद नहीं है, आप अंदर की बात कर रहे हो। तो टेंशन मत लो, ABSORPTION और DISTRIBUTION मैंने पढ़ा रखा है, और अगर मैंने पढ़ा रखा है तो काफी डिटेल में पढ़ा रखा है। एक बार लेक्चर सुन लोगे ना, काम हो जाएगा, फिर आपकी पूरी यूनिटी हो जाएगी ये वाली, ठीक है। जहां पर आपको दे रखा है ना मैकेनिज्म ऑफ ड्रग ABSORPTION, कि किस तरह से ड्रग एब्जॉर्ब होता है, ये मैकेनिज्म बताओ, जीआईटी से बताओ, कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं ड्रग के ABSORPTION को। तो वही वाली बात है कि अगर आपने कोई भी ड्रग ली, सपोज आप यहाँ पे खड़े हैं, ठीक है, और आपने कोई भी ड्रग ली, तो दो तरह से आप ड्रग लेते हैं, या तो इंट्रावेनस ले लो या फिर आप ओरल रूट से लो। मतलब एक तो ओरल रूट हो गया, एक नॉन ओरल हो गया। नॉन ओरल में कई सारे आ गए, जैसे आपके इंट्रावेनस आ गया, इंट्रामस्कुलर आ गया, इंट्राथीकल आ गया, कई तरह के रूट आ गए। और ओरल में, ओरल में आपके स्टमक से होता हुआ इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब होता हुआ विलाई के थ्रू वो ब्लड सर्कुलेशन में पहुंचेगा। तो ओरल में फर्स्ट पास metabolism होता है। अब ये सब आपको पता लगेगा कब, जब डिस्क्रिप्शन में मैंने दोनों लिंक डाली हुई है, ABSORPTION की भी और DISTRIBUTION की भी। मैंने ABSORPTION, DISTRIBUTION, metabolism, excretion सब कुछ पढ़ा रखा है, एक बार आप चेक कर लेना, आपका ये पूरा हो जाएगा, पूरा पूरा टॉपिक, पूरा मतलब पूरा, कुछ भी नहीं छूटेगा, एक ही है, सेम ही है। अगर आपको कैसा भी क्वेश्चन आए आप लिख सकते हैं।
तो पहले मैं बता देता हूँ कि किस तरह से क्वेश्चन बनता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे बनेगा explain biopharmaceutics and write a short note on ABSORPTION। देखो, या तो ABSORPTION से पूछ ले या डिस्ट्रीब्यूशन से, पर ज्यादातर चांसेस ABSORPTION के होते हैं। ठीक है, ड्रग्स आ रही है तो कैसे एब्जॉर्ब हो रही है, कौन कौन से मैकेनिज्म है, जैसे एंडोसाइटोसिस, पिनोसाइटोसिस, फेगोसाइटोसिस, एक्सोसाइटोसिस निकालने का ड्रग का, और साथ ही साथ facilitated diffusion, active transport, passive transport, कई तरह के होते हैं। सारे का मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है ना उससे पढ़ लो, बात मानो और पढ़ लो। मैं कह रहा हूँ ना, हो जाना है, कोई बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट है ABSORPTION, वही वाली बात हो गई, यहाँ करोगे तो यहाँ भी कवर हो जाएगा 5 मार्क्स में। Elaborate the mechanism of drug ABSORPTION, ये ड्रग ABSORPTION का mechanism, active transport, passive transport, facilitated transport, ठीक है, और वो फेगोसाइटोसिस वगैरह वगैरह, वही सारी बातें हैं, फेगोसाइटोसिस, पिनोसाइटोसिस, ठीक है। तो 10 मार्क्स में पहले biopharmaceutics के बारे में बताना, फिर ABSORPTION डिस्ट्रीब्यूशन में से भी कोई भी एक टॉपिक आएगा। और 5 मार्क्स में ABSORPTION क्या होता है और कौन कौन से ऐसे फैक्टर है जो कि ABSORPTION को अफेक्ट करें, ठीक है, फैक्टर्स भी होते हैं कई सारे जो ABSORPTION को, आपके ड्रग के ABSORPTION को अफेक्ट करते हैं। नेक्स्ट है मैकेनिज्म ऑफ ड्रग ABSORPTION, मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट है clinical significance of protein binding of drug. तो देखो ये भी आप कई बार पढ़ चुके हैं, ड्रग प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स। प्रोटीन आपको पता है एल्बुमिन होता है, ग्लोबुलिन होता है, पर जनरली जो ड्रग्स होती है वो एल्बुमिन से बाइंड होती है। ड्रग्स जब एल्बुमिन से बाइंड होती है तो ड्रग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स बनाती है, ये साइट पे जाता है, साइट पे जाके ड्रग को रिलीज करता है। इस तरह से इसका पूरा मैकेनिज्म चलता है। और भी थोड़ा डिटेल है पर एक ओवरव्यू मैंने आपको दे दिया। नेक्स्ट है आपको यहाँ पर है discuss the Wagner Nelson method for estimation of K A, ठीक है। तो जब आप ABSORPTION वगैरह पढ़ोगे ना तो आपको के ए वैल्यू के बारे में पता लगेगा, तो आप उसे कैसे एस्टिमेट करोगे वो सब आपको यहाँ पे लिखना है। वेगनर नेल्सन मेथड है, अंदर से आया हुआ क्वेश्चन है ABSORPTION के। नेक्स्ट चलते हैं 2 मार्क्स के ऊपर। तो 2 मार्क्स में वही ड्रग ABSORPTION बताओ, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन बताओ, फैक्टर अफेक्टिंग प्रोटीन बाइंडिंग बताओ, फैक्टर अफेक्टिंग ABSORPTION डिस्ट्रीब्यूशन बताओ, फिक्स फर्स्ट लॉ, ये भी आपको मिलेगा ABSORPTION के प्रोसेस में कि फिक्स फर्स्ट लॉ क्या होता है। तो ये सारा सब कुछ क्लियर हो जाएगा कब, जब लेक्चर देखोगे, क्योंकि लेक्चर में पूरा ही बता रखा है। तो चाहे फिर 10 में बने, 5 में बने, 2 में बने, आपको आइडिया रहेगा, आप लिख सकते हो। नेक्स्ट इज पिनोसाइटोसिस। पिनो मतलब लिक्विड पार्टिकल को अगर इनगल्फ करते हैं ना तो उसे पिनोसाइटोसिस कहते हैं। लिक्विड पार्टिकल को हमारी सेल जब इंगल्फ करती है तो उसे पिनोसाइटोसिस कहते हैं। Next is differentiate between therapeutic index and therapeutic range. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा फर्क है पर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। Next is defined apparent volume of distribution.
तो ये टू मार्क्स के क्वेश्चन भी एज इट इज आते हैं, जैसे पिनोसाइटोसिस बता दो, थेरेपेटिक इंडेक्स थेरेपेटिक रेंज में फर्क बता दो, अपेरेंट वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बता दो, साथ ही साथ फिक्स का फर्स्ट लो ये भी आता है, factor affecting drug ABSORPTION, factor affecting protein binding, drug distribution क्या होता है, ड्रग ABSORBTION क्या होता है, इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं टू मार्क्स में, ठीक है। तो ये टू मार्क्स के सारे पॉसिबल क्वेश्चन है लगभग लगभग, और ये फाइव मार्क्स के पॉसिबल क्वेश्चन है, ये टेन मार्क्स का एक ही क्वेश्चन है। और यहाँ पर मैं आपको वापस बोल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उससे लेक्चर देख ही लेना। चलिए unit नंबर टू पे आते हैं। Unit नंबर टू में है Elimination. Elimination का मतलब होता है वेस्ट को रिमूव करना आपकी बॉडी से। जैसे मान लीजिए आपने ड्रग ले ली, ठीक है, ड्रग आपने ली, चाहे आपने ओरल ली, नॉन ओरल ली, पेरेंट्रल ली, नॉन पेरेंट्रल ली, ठीक है, ड्रग ने अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन शो कर दिया। अब ड्रग ने जब अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन शो कर दिया तो ड्रग को हमें क्या करना है, एलिमिनेट करना है बॉडी से, बॉडी से निकालना है। और बॉडी से निकालने के कई रूट है, जैसे आप यूरिन के थ्रू भी आउट कर सकते हो, फीकल के थ्रू भी आप निकाल सकते हो ड्रग को। तो जनरली तो यूरिन के थ्रू ही ड्रग जो है बॉडी से एलिमिनेट हो जाती है। लीवर में कई तरह के चेंजेस होते हैं ड्रग के साथ, जिससे उसको पोलार बनाया जाता है, वाटर सोल्यूबल बनाया जाता है, ताकि वो आपके यूरिन के साथ एक्सक्रीट आउट हो जाए। तो Elimination की प्रोसेस भी मैंने बता रखी है, जहां पर मैंने ABSORPTION बताया, डिस्ट्रीब्यूशन बताया, metabolism बताया, तो लास्ट में एक्सक्रीशन या फिर आप बोल लीजिए Elimination, वो मैंने बता रखा है। तो Elimination मतलब ड्रग का metabolism करना हो गया। ड्रग का metabolism क्या होता है, इसके अंदर भी फेज वन फेज टू रिएक्शन आती है, तो ये भी मेडिकेम में मैंने पढ़ा रखी है। तो मतलब आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, डिस्क्रिप्शन चेक करना है, जो जो मैं बोल रहा हूँ सीरीज वाइज वहां पे लिख दूंगा, आपको बस क्लिक कर करके सुन के समझ के नोट्स बनाने हैं। जब तक कि इसके प्रॉपर लेक्चर नहीं आते, मैं आपको एक अल्टरनेट तरीका बता रहा हूँ। और ये जो टॉपिक है बायो अवेलेबिलिटी, बायो इक्विवेलेंस, इसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, ठीक है। ये देखिए, यहां से अगर टेन में पॉसिबिलिटीज बनती है तो सबसे पहला बनता है बायो अवेलेबिलिटी और बायो इक्विवेलेंस के बारे में बताइए। Mention the method use to determine bioavailability, उन मेथड्स को बताइए जो कि बायो अवेलेबिलिटी को पता करने के लिए बनी है, ठीक है। Mention the method use to determine bioavailability. Next is define bioavailability, mention factor affecting bioavailability and discuss the pharmacokinetic method for measurement of bioavailability. मतलब बायो अवेलेबिलिटी से क्वेश्चन है, टेन मार्क्स का क्वेश्चन रहता है या फाइव मार्क्स में आपसे पूछ लेता है कि फैक्टर अफेक्टिंग बायो अवेलेबिलिटी बता दो। बायो अवेलेबिलिटी नहीं छोड़ के जानी, क्योंकि हम जब ड्रग का ABSORPTION कर रहे हैं, ड्रग का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, ड्रग का metabolism कर रहे हैं, ड्रग का एक्सक्रीशन कर रहे हैं, तो ड्रग का ABSORPTION होने के बाद जो एक्शन आएगा, ड्रग कितना हमारे टारगेट साइट पर पहुंची है, उसे ही तो हम बायो अवेलेबिलिटी कहते हैं, तो उसको आप नहीं छोड़ सकते, ठीक है। साथ ही साथ आपको पूछा है कि डिस्कस वेरियस अप्रोचेस, किसके लिए अप्रोच कर रहे हो भाई, गर्लफ्रेंड के लिए तो नहीं कर रहे, हम यहाँ कर रहे हैं पुअर सोल्यूबल ड्रग को हाईली सोल्यूबल बनाने के लिए, सोल्यूबिलिटी बढ़ाने के लिए जो पुअर सोल्यूबल ड्रग है उनको हम कैसे सोल्यूबिलिटी बढ़ा सकें, वो भी आपको टेन मार्क्स में पूछा जा सकता है। तो यहाँ से ये तीन ही क्वेश्चन पुटअप होते हैं, और जनरली देखो तो दो ही, क्योंकि सेकंड वाले में भी बायो अवेलेबिलिटी है।
तो यहाँ से ये दो क्वेश्चन बनेंगे, एक तो बायोअवेलेबिलिटी बायो इक्विवेलेंस और एक ये various approach for enhancing the poor soluble drug. ठीक है, क्या एनहांसिंग करनी, solubility of poor soluble drug. अब देखो 5 मार्क्स में बनता है जैसे एक्सप्लेन क्लियरेंस, क्लियरेंस को एक्सप्लेन कीजिए, साथ ही साथ इसके एडवांटेज बताइए कि क्लियरेंस क्या होता है और इसके एडवांटेज क्या है। रिमूव करना है ना ड्रग को बॉडी से, क्लियर करना। Next is discuss the objective of bioavailability, जो बायोअवेलेबिलिटी है उसके ऑब्जेक्टिव क्या है। तो मैं रिपीट मोड पे कह रहा हूँ, बायोअवेलेबिलिटी से तो क्वेश्चन आएगा, चाहे उसके ऑब्जेक्टिव पूछे, फैक्टर अफेक्टिंग पूछे, बायोअवेलेबिलिटी क्या होती है वो पूछे, या उसको कैसे डिटरमाइन करते हैं वो पूछे, क्वेश्चन तो बनेगा। Next is factor affecting renal excretion of drug, ये तो आपने एचएपी में भी पढ़ा होगा, रीनल एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग क्या होता है, ड्रग कैसे एक्सक्रीट आउट होती है, कौन कौन से फैक्टर है जो अफेक्ट करते हैं। तो इस तरह से 5 मार्क्स में क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। ठीक है, next is BCS classification, biopharmaceutical classification. इसमें क्या होता है, आप ड्रग का नेचर जानते हो, लिपोफिलिक या हाइड्रोफिलिक। ठीक है, तो क्लास 1 और क्लास 2, 3, 4 ऐसी क्लासेस होती है, ये आपने शायद फिफ्थ सेमेस्टर में भी पढ़ा होगा। तो बीसीएस क्लासिफिकेशन हाँ पढ़ा होगा आपने। तो क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3, क्लास 4 ऐसी क्लासेस होती है यहाँ पर, जहाँ पर हम हाई लो हाई लो ऐसे बताते हैं। ठीक है, कि लिपोफिलिसिटी क्या है, हाइड्रोफिलिसिटी क्या है, नेचर ऑफ ड्रग क्या है इनडायरेक्टली। चलिए next is discuss diffusion layer theory and the variable that influence drug dissolution using Noyes Whitney equation. तो ये विटनी है, नॉइज विटनी इक्वेशन, ये आपको बतानी होती है, जब पढ़ोगे तब आपको पता लग जाएगा। तो अगर इंपॉर्टेंस की बात करूं तो जैसा कि मैंने आपको कहा, यहाँ से बायो अवेलेबिलिटी तो बिल्कुल नहीं छोड़नी, 5 नंबर में बायो इक्विवेलेंस भी नहीं छोड़ना, साथ ही साथ एक ये क्वेश्चन इसको और एक इसको, 4 क्वेश्चन तो मैंने आपको अभी भी बताया, ताज़ा ताज़ा तो बनते हैं। ठीक है, अब 2 मार्क्स में देख लो, सारे पॉसिबल क्वेश्चन है, elimination, bioavailability, bioequivalence, bio available fraction, bio available fraction क्या होता है, what is absolute bioavailability, what is relative bioavailability, renal clearance क्या होता है, non renal route of drug excretion क्या होते हैं, और define zero order rate process with example. तो ये सारे 2 मार्क्स की पॉसिबिलिटीज है। ठीक है, क्योंकि 2 मार्क्स में कहीं से भी क्वेश्चन आता है तो मैं सोचता हूँ कि मैक्सिमम पॉसिबल क्वेश्चंस लिख दूं ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। तो ये हमने देखा unit number 2। Now next is unit number 3। अब unit नंबर 3 में है फार्माकोकाइनेटिक। डेफिनेशन क्या होती है, इंट्रोडक्शन क्या होता है, ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा unit वाइज। Unit 1 की लिंक्स दे दूंगा, unit 2 की लिंक्स दे दूंगा, फिर unit 3 आएगी जहां पर आपको फार्माकोकाइनेटिक है, ये भी मैंने थोड़े बहुत बता रखा है, एक बार देख लेना, आपको हेल्प हो जाएगा। बाकी ये जो आगे का टॉपिक है ये आपको थोड़ा बुक से करना पड़ेगा जब तक मैं लेक्चर अपलोड नहीं कर देता। पर जो ये लेक्चर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला आज से 2 महीने बाद दिख रहा है, तो प्लेलिस्ट जरूर चेक करना, प्लेलिस्ट में आपको सारे लेक्चर मिल जाएंगे इसके। ठीक है, अभी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ से क्वेश्चन किस तरह से बनते हैं।
तो देखो यहाँ से टेन मार्क्स का क्वेश्चन किस तरह से बनता है। Discuss one compartment open model of drug given by IV infusion with graph and equation. ये क्वेश्चन यहाँ से लाइक सेवेंटी परसेंट चांस है जो टेन मार्क्स में बने, और तो कई क्वेश्चन है नहीं इतना कि जो टेन मार्क्स में पुटअप हो सके इस unit से। यही एक क्वेश्चन है, discuss one compartment open model of a drug given by IV infusion with graph and equation. तो इसके बारे में आपको बताना है, आईवी इन्फ्यूजन के बारे में, वन कंपार्टमेंट ओपन मॉडल जो होता है उसके बारे में। फाइव मार्क्स के क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, एमआरटी आपसे पूछेंगे। एमआरटी का मतलब होता है मीन रेजिडेंस टाइम। ड्रग आपकी बॉडी में कितनी देर तक रही, मीन रेजिडेंस टाइम क्या है, उसके एडवांटेज, डिसएडवांटेज वगैरह वगैरह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ से बनता है वो है what are pharmacokinetic model, explain the concept of physiological pharmacokinetic model. Next is what is the influence of K A and K E on C max, T max and A U C. क्या इन्फ्लुएंस है के ए का, के ई का, सी मैक्स, टी मैक्स और ए यू सी पे, ठीक है। ए यू सी अभी आपको टू मार्क्स में भी आएगा आगे। Next is describe plasma level time curve with parameter. तो ये तीन चार क्वेश्चन है जो कि आपको फाइव मार्क्स में देखने को मिलते हैं। ये चार क्वेश्चन अगर आप कर लोगे तो unit आपकी कंप्लीट हो जाएगी। साथ ही साथ इनके बाहर तो कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। जितने तरह से क्वेश्चन बनते हैं मैं कोशिश करता हूँ उतने तरह से मैं लिख दूं। जैसे एमआरटी आपसे पूछी है, एक ये क्वेश्चन भी यूनिक है, this one and this one, ये दो क्वेश्चन अच्छे भी हैं और यूनिक भी हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं टू मार्क्स के लिए, define extravascular administration, define A U C, area under curve. A U C का फुल फॉर्म क्या होता है, एरिया अंडर कर्व, ठीक है। मैंने आपको बोला था ना टू मार्क्स में आएगा, आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है define drug disposition. Next question define trapezoidal rule. Next question define dose dependent kinetics. तो ये दो दो नंबर की डेफिनेशन आपको लिखनी है, जैसे ड्रग डिस्पोजिशन क्या होता है, ट्रेपेजोइडल रूल क्या है, डोज डिपेंडेंट काइनेटिक्स क्या है, ये तीनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ से unit नंबर थ्री से जितने भी पॉसिबल टू मार्क्स के क्वेश्चन है वो मैंने आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं unit नंबर फोर पे, जहां पर आपको अगर टेन मार्क्स में क्वेश्चन बनता है तो वो बनेगा discuss second compartment open model. आपने देखा था यहाँ पर आपको वन कंपार्टमेंट था unit नंबर थ्री में, और unit नंबर फोर में टेन मार्क्स में आपसे पूछा है सेकंड कंपार्टमेंट ओपन मॉडल। बस एक ही क्वेश्चन यहाँ से बनने के चांसेस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फाइव मार्क्स के लिए, explain multi compartment model and give a detail note on kinetic of multiple dosing. Multi compartment model के बारे में आपसे पूछा गया है कि उसे एक्सप्लेन कीजिए और साथ ही साथ डिटेल नोट दीजिए काइनेटिक ऑफ मल्टीपल डोजिंग पे। फिर टू मार्क्स का क्वेश्चन आपके पास है, in compartment modelling what does the term open mean. ये जो हम कह रहे हैं ना ओपन मॉडल, ओपन मॉडल, इसका मतलब होता क्या है ओपन का, वो आपसे पूछा गया है।
तो आप देख सकते हैं unit नंबर फोर में से जो बनते हैं वही मैंने बताए हैं, टेन फाइव टू, एक एक क्वेश्चन बताया, दैट्स इट, इनफ है, ठीक है। 99% तो इनफ है, फिर एग्जामिनर के मूड के ऊपर है। तो ये क्वेश्चन आपको करना है टेन फाइव और टू में, unit नंबर फोर से, दैट्स इट। Unit नंबर फिफ्थ की बात करें तो यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन बनेंगे वो बनेंगे, अगर मैं बात करूँ फाइव मार्क्स में, यहाँ पर देखो मैंने टेन मार्क्स का लिखा भी नहीं है, क्योंकि टेन मार्क्स के जो मैंने आगे बताया ना वही बनते हैं। एक तो ये बन गया, एक आपके unit नंबर थ्री में से ये बन गया, दो क्वेश्चन, तीन यहाँ पे बता रहे कि पर है एक्चुअल में दो ही है, बायोअवेलेबिलिटी एंड अप्रोचिंग, ठीक है। तो दो ये हो गए चार, और यहाँ से मैंने आपको एक क्वेश्चन बनाया पांच, तो पांच क्वेश्चन बताया मैंने आपको टेन मार्क्स के। अब पांच क्वेश्चन में से तीन तो आपके एग्जाम में ही आने, ठीक है, और तीन में से दो भी आ गए ना, हो गया आपका काम, ठीक है। तो इस तरह से आपको सिलेबस समझना होता है, फिर क्वेश्चंस देखने होते हैं। अब लास्ट unit के क्वेश्चंस देख लेते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, discuss the cause of non linearity in pharmacokinetic. Second is Michaelis Menten equation, biochemistry second semester, unit number fifth, enzyme second topic, मुझे तो याद भी है। तो माइकल मेंटन इक्वेशन क्या होती है उसके बारे में बताना है, वी मैक्स के एम के बारे में बताना है। तो इसके लिंक भी मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पर मैंने माइकल मेंटल इक्वेशन समझा रखी है। तो आपको फाइव मार्क्स का काम तो हो जाएगा, मजे आ जाएंगे आपके, ठीक है। और ये डिफाइन कैपेसिटी लिमिटेड metabolism, ये टू मार्क्स में आपको करना है। चलिए, तो मैं आपको क्या क्या बताने वाला हूँ। एक तो माइकल मेंटन इक्वेशन मैं आपको बता दूंगा। उससे पहले मैंने आपको क्या बोला था, उससे पहले मैंने आपको बोला है unit नंबर टू और थ्री और वन भी। वन में मैंने आपको बहुत ज़्यादा बताया था कि ये सारा मैंने करा रखा है ABSORBTION AND-DISTRIBUTION। तो वन टू हो जाएगी आपकी, unit नंबर फिफ्थ में से माइकल मेंटन हो जाएगा और unit नंबर थ्री की pharmacokinetics हो जाएगी। ये सब मैं मेंशन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और सारे लेक्चर देख लेना, आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेंगे। Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.